हाई गाईज वेलकम टू माई चैनल थ्री एंजल थ्री एंजल में आपका बहुत बहुत नमन है मैं एमडी आज सनीवार के दिन जन में व्यक्ति का गुड़ बताएंगे कि उनका क्या गुड़ होता है क्या सारे रिक्सन रचना होती है क्या उनमें क्वालिटीज पाई जाती है कि वो अपना जीवन कैसे बतीद करें कैसे उनका अभिकास हो कैसे अपना ब्रिद्धी और विकास करें दोस्तों सनीवार के जन में जातक क्रूर और पाप ग्रह सनी से अत्यधिक प्रभावित होते हैं दोस्तों इनका आंक 6 या 8 माना जाता है इस दिन जन्मा बेक्ति है इनकी जो यह चिन वोती है ना टूम वह बहुत फैली होंती है इनका दोड़ा हुआ कंदा कंदा एक है तम सीधा नहीं होता है दोस्तों का कला तोड़ा जो अच्छी भौवे नहीं होती है थोड़ी मोटी थोड़ी दरदरी टैपकिन की भौवे होती है आवाज में तेज होती है गर्जदार होती है ये कभी कभी बहुत मूडी इंसान होते हैं दोस्तों और ये धर्म कर्म को मानने वाले होते हैं ये भगवान को भी मानने वाले होते ह इश्रमी, धन कमाने वाले सैयमी और बहुती कंजूस होते हैं दोस्तों, जरा सिविल्ला परवाई होने पर इस दिन के जन्मे बेक्ति अपराद में भी लिप्त हो जाते हैं, ये माता, पिता, भाई, बहन सब ठीक होते हैं, लेकिन ये है कि अभी-कभी गलत रास्ते पर चले होने के जाएं जाते हैं, उस ये जाथक जो है गुप्त विद्या को जानने का सौक रखते हैं, जोती सी बन सकते हैं, या तो तंत्रोंमंत्र की साधना कर सकते हैं, इनको सबका अच्छे से आता हैं, दोस्तों, थे सब्हाव के कारण कही बार ये कुछ अनर्थ भी Till डालते ह दोस्तों इस दिन की जन्मी कन्या कलाइ प्रिय होती इसा करने वाली क्रोधी भी होती। माता पिता भाई बैन परोसियों से बिचार बिल्कुल नहीं मेल खाता है। यह जो सनी वाले लोग होते हैं हर बात में अपना ही हागते रहते हैं। मैं जो बोलूँ वही रही है, दुसरा जो बोलता है वो गलत है, इसमें ये गुन पाए जाता है, प्राया जीवन इनका सुखी नहीं रहता है, वो अड़ता है अपने ही जिवन खराब कर लेते हैं, दोस्तों, ये अनावशयक उल्टे सीधे, और किसी किसी को करोज से बुल द देते हैं दोस्तों जिसके कारण कभी कभी जीवन जो है थोड़ा तकलीप में आ जाता है लेकिन इसके अलावा ये बहुत ही परिश्रमी होते हैं बहुत मेहनत करके आगे जाते हैं सनी के लोगों दोस्तों इसके लिए बताया जा रहा है कि सनीवार के जो दिन पैदा होते हैं बहुत जिद्धी परिश्रमी और मेहनत वाले होते हैं और मेहनत से ही बहुत ही आगे सकसर जाते हैं इनका बुड़ापा बहुत सुख में बिद्धा है दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही थैंक यू सो मच